Hello friends, raaz itihaas के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। किसी भी बेशकीमती चीज की तुलना कोहिनूर हीरे से की जाती है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे क्यों है कोहिनूर दुनिया का सबसे मशहूर हीरा, क्या है इसका itihaas, क्यों कहा जाता है जिसके भी पास रहा कोहिनूर वो हो गया बर्बाद। आइए जानते हैं इस वीडियो द्वारा। हीरा एक प्रकार का रत्न है। विभिन्न नगों एवं रत्नों में सबसे अद्भुत रत्न है हीरा। राजा महाराजाओं को भी हीरा अधिक प्रिय रहता था। सभी प्रकार के हीरो में कोहिनूर सबसे प्रसिद्ध, पुराना एवं महंगा हीरा है। यह जगमगाता हीरा अत्यंत बेशकीमती है। कोहिनूर का अर्थ है प्रकाश का पर्वत या प्रकाश की श्रृंखला। इसकी शुरुआत आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले की कोल्लूर खदान से माना जाता है, परंतु फिर भी कोहिनूर को कई देश अपना होने का दावा करता रहता है। हाल ही में कोहिनूर हीरा उसके असली जगह को लेकर सभी की चर्चा का विषय बना हुआ है। हीरे, जवाहरात, मोती, विभिन्न नग आदि में कोहिनूर हीरे का itihaas बहुत ही पुराना है। इसका itihaas लगभग पाँच हजार वर्ष पुराना है। कोहिनूर कई देश का सफर करते हुए कई राजा महाराजाओं के हाथों से होते हुए अंततः वर्तमान में लंदन के टावर में सुरक्षित रखा गया है। लगभग पाँच हजार वर्ष पहले संस्कृत भाषा में सबसे पहले हीरे का उल्लेख किया गया था। इसे स्यामंतक के नाम से जाना जाता था। सबसे पहले तेरहवीं शताब्दी में सन तेरह सौ चार में यह मालवा के राजा की निगरानी में सबसे प्राचीनतम हीरा था। सोलह सौ पाँच में एक फ्रांसीसी यात्री जो हीरो जवाहरात का पारखी था, भारत आया और उसने कोहिनूर हीरे को दुनिया के सबसे बड़े और बेशकीमती हीरे का दर्जा दिया था। एक सौ पचास हजार करोड़ रुपए मानी जाती है हीरे की कीमत। ऐसा माना जाता है कि कोहिनूर हीरे की कीमत एक सौ पचास हजार करोड़ रुपए है। एक सौ पाँच कैरेट का यह हीरा ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के ताज का हिस्सा है। वहीं लुइस के अनुसार यदि इस हीरे को बेचा जाता है तो उससे सात सौ सालों तक सारी दुनिया को खाना खिलाया जा सकता है। कोहिनूर कई मुगल शासक के अधीन रहा। चौदहवीं शताब्दी में दिल्ली के शासक अलाउद्दीन खिलजी की पहुंच में हीरा रहा। इसके बाद पंद्रह सौ छब्बीस में मुगल शासक बाबर ने अपने लेख बाबरनामा में हीरे का उल्लेख करते हुए यह बताया कि उन्हें यह हीरा सुल्तान इब्राहिम लोदी ने भेंट किया है। उन्होंने इसे बाबर का हीरा भी बताया। इसके बाद सत्रह सौ उनतालीस में पर्सिया के राजा नादिर शाह भारत आए। वे सुल्तान मोहम्मद के राज्य पर शासन करना चाहते थे। आखिरकार उन्होंने सुल्तान मोहम्मद को हरा दिया और सुल्तान तथा उन, उनके राज्य की धरोहर को उनके अधीन कर लिया। तब नादिर शाह ने ही राज्य के बेशकीमती हीरे को कोहिनूर का नाम दिया। इस हीरे को उन्होंने कई सालों तक पर्सिया में अपनी कैद में रखा था। कोहिनूर को देखने के लिए नादिर शाह लंबे समय तक जीवित नहीं रह सके। सत्रह सौ सैंतालीस में राजनीतिक लड़ाई के चलते नादिर शाह की हत्या कर दी गई और इस बेशकीमती कोहिनूर हीरे को जनरल अहमद शाह दुरानी ने अपने कब्जे में ले लिया। फिर अहमद शाह दुरानी के वंशज शाह शुजा दुरानी कोहिनूर को अठारह सौ तेरह में वापस भारत लेकर आए। इसे उन्होंने अपने हाथ में कड़े में जड़वा कर कई दिनों तक पहन रखा। शुजा दुरानी ने कोहिनूर को सिख समुदाय के संस्थापक राजा रणजीत सिंह को सौंप दिया। इस बेशकीमती तोहफे के बदले राजा रणजीत सिंह ने शाह शुजा दुरानी को अफगानिस्तान से लड़ने एवं राजगद्दी वापस लाने में मदद की।
maharaja ranjeet singh के एक प्रिय घोड़े का नाम भी कोहिनूर था। राजा रणजीत सिंह के वसीयत के मुताबिक कोहिनूर हीरे को उनकी मृत्यु के बाद जगन्नाथपुरी उड़ीसा भारत के मंदिर में देने की बात कही, परंतु ईस्ट इंडिया कंपनी ने उनकी वसीयत नहीं मानी। उनतीस मार्च अठारह सौ उनचास को द्वितीय एंग्लो सिख युद्ध संपत्ति पर ब्रिटिश फोर्स ने राजा रणजीत सिंह को हरा दिया था और राजा रणजीत सिंह की सभी संपत्ति तथा राज्य पर कब्जा कर लिया। ब्रिटिश सरकार ने लाहौर की संधि लागू करते हुए कोहिनूर को ब्रिटिश की महारानी विक्टोरिया को सौंपने की बात कही। कोहिनूर कई देश का सफर करते हुए कई राजा महाराजाओं के हाथों से होते हुए अंततः वर्तमान में लंदन के टावर में सुरक्षित रखा गया है। क्यों कहा जाता है जिसके भी पास रहा कोहिनूर वो हो गया बर्बाद। कोहिनूर का अर्थ होता है रोशनी का पहाड़। ऐसी मान्यता है कि यह हीरा अभिशाप्त है। कहते हैं कि यह हीरा जिसके भी पास रहता है उसकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। इस हीरे ने कई राज परिवारों को तबाह कर दिया। कई साम्राज्यों ने इस हीरे को अपने पास रखा, लेकिन जिसने भी रखा वह मौत के मुंह में चला गया। जिसके पास भी यह हीरा पहुंचा उनका अंत भी पूरी तरह से हुआ। माना जाता है कि कोहिनूर हीरा वर्तमान भारत के आंध्र प्रदेश राज्य के गुंटूर जिले में स्थित गोलकुंडा की खदानों से मिला था, पर यह हीरा खदान से कब बाहर आया इसकी कोई पुख्ता जानकारी itihaas में नहीं मिलती। एक अन्य कथा के अनुसार लगभग तीन हजार दो सौ ईसा पूर्व में यह किसी को हीरा नदी की तली में मिला था। हालांकि भारत के गोलकुंडा की खदानों से कई बेशकीमती हीरे निकले हैं, जैसे दरियाई नूर, नूरुन N, great Mughal, Orlov, Agra diamond, Ahmedabad diamond जैसे न जाने कितने ही हीरे जो कोहिनूर जितने ही बेशकीमती है। शायद यही वजह होगी कि कोहिनूर को भी गोलकुंडा से निकला हुआ माना जाता है। कहा जाता है कि यह हीरा तेरह सौ छह में तब चर्चा में आया था जबकि इसको पहनने वाले एक शख्स ने लिखा था, जो भी इंसान इस हीरे को पहनेगा वो इस संसार पर राज तो करेगा, लेकिन इसी के साथ उसका दुर्भाग्य भी शुरू हो जाएगा। और हुआ भी यही। कोहिनूर हीरा अपने पूरे itihaas में अब तक एक बार भी नहीं बिका। यह तो एक राजा द्वारा दूसरे राजा से जीता गया या फिर इनाम में दिया गया था। कोहिनूर की वर्तमान कीमत लगभग एक सौ पचास हजार करोड़ रुपए है। एक सौ पाँच कैरेट लगभग इक्कीस पॉइंट छह सौ ग्राम। इक्कीस पॉइंट छह सौ ग्राम का यह हीरा महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के ताज का हिस्सा है। कोहिनूर हीरा भारत में राजा रणजीत सिंह की निगरानी में कई दिनों तक सुरक्षित रहा, परंतु अठारह सौ उनचास में ब्रिटिश फोर्स द्वारा पंजाब जीतने पर सिख शासक रणजीत सिंह की सारी संपत्ति को ब्रिटिश सरकार ने अपने कब्जे में कर लिया। इसके बाद बेशकीमती कोहिनूर को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने उनके खजाने में रख लिया था। फिर इस कोहिनूर को जहाजी यात्रा से ब्रिटेन लाया गया। ऐसा माना जाता है कि कोहिनूर को ले जाते वक्त इसकी देखरेख एवं सुरक्षा करने वालों के हाथों से यह बेशकीमती हीरा गुम हो गया था, परंतु कुछ ही दिनों बाद उसके नौकर द्वारा कोहिनूर लौटाए जाने का वाक्य प्रचलित है। अंततः जुलाई अठारह सौ पचास में इस बेश, इस बेशकीमती जगमगाते हुए हीरे को इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया के अधीन सौंप दिया गया था। महारानी विक्टोरिया के अधीन इस कोहिनूर को क्रिस्टल पैलेस में प्रदर्शनी के लिए रख दिया गया था। इस समय इसका वजन एक सौ छियासी कैरेट था, लेकिन यह प्रकाश का पर्वत उस समय उतना प्रभावी तथा जगमगाता हुआ नहीं दिखा। लोगों को यह देखकर काफी निराशा हुई।
खासकर महारानी विक्टोरिया के प्रति प्रिंस अल्बर्ट हीरे की चमक देखकर अधिक निराश हुए, इसलिए महारानी ने इसे फिर से नया रूप देने का निश्चय किया। अठारह सौ बावन में डच के जौहरी मिस्टर कैंटर को दे दिया गया, जिसने इसे काटकर एक सौ पाँच पॉइंट छह कैरेट का कर दिया। इसे काटकर ओवल शेप साइज का बनाया गया। इससे पहले इसे कभी नहीं काटा गया था। महारानी विक्टोरिया इसे किसी सुअवसर पर या किसी खास मौके पर ही पहनती थी। उन्होंने अपनी वसीयत में कोहिनूर के उत्तराधिकारी के बारे में लिखा था, कोहिनूर को केवल महारानियों द्वारा ही पहना जाना चाहिए। अगर किसी समय कोई पुरुष राज्य शासक बनता है तो उसकी पत्नी को कोहिनूर पहनने का अधिकार होगा। महारानी विक्टोरिया की मृत्यु के बाद कोहिनूर को महारानी के ताज में जड़ दिया गया। यह ताज के ब्रिटेन की महारानियों द्वारा पहना जाता है। इसका वजन लगभग एक सौ छह कैरेट है। कोहिनूर इंग्लैंड के राजसी परिवार में महारानी के ताज में लगभग दो हज़ार हीरो के साथ जड़ा हुआ है। इस ताज को लंदन के टॉवर में रखा गया है। इसे देखने के लिए लोग कई दूर दूर से आते हैं। यह राजसी परिवार की अमूल्य धरोहर है। इस वक्त kohinoor heera ब्रिटेन के राज परिवार के पास है। लंदन टॉवर ब्रिटेन की राजधानी लंदन के केंद्र में एक भव्य किला है, जिसे सन एक हज़ार अठहत्तर में विलियम the Crocker ने बनवाया था। राज परिवार इस किले में नहीं रहता है और शाही जवाहरात इसमें सुरक्षित है, जिनमें kohinoor heera भी शामिल है। ब्रिटेन के राज परिवार के हाल भी किसी से छुपे नहीं है। अकाल मौत, कत्ल और बदनामी के कई दौर सहन करने के बाद भी आज भी यह हीरा इस परिवार के पास ही है। कैसे आया रणजीत सिंह के पास कोहिनूर? बात सन अठारह सौ बारह की है, जब पंजाब पर maharaja ranjeet singh की एक छत्र राज्य था। एक दिन उनके पास अफगानिस्तान की मलिका बेगम वफा बेगम आई और कहने लगी कि मेरे पति शाह शुजा कश्मीर के सूबेदार आता मोहम्मद के कैद खाने में कैद है, मेहरबानी करके आप मेरे पति को आता मोहम्मद की कैद से रिहा करवा दे। इस एहसान के बदले बेशकीमती kohinoor heera आपको भेंट कर दूंगी। दरअसल महमूद शाह से पराजित हो गया था शाह शुजा। उस समय maharaja ranjeet singh ने कश्मीर के सूबेदार आता मोहम्मद के शिकंजे से कश्मीर को मुक्त कराने का अभियान शुरू किया था। इस अभियान से भयभीत होकर आता मोहम्मद कश्मीर छोड़कर भाग गया। कश्मीर अभियान के पीछे एक अन्य कारण भी था। आता मोहम्मद ने महमूद शाह द्वारा पराजित शाह शुजा को शेरगढ़ किले में कैद कर रखा था। उसे कैद खाने से मुक्त कराने के लिए उनकी बेगम वफा बेगम ने लाहौर आकर maharaja ranjeet singh से प्रार्थना की। शाह शुजा के कैद हो जाने के बाद वफा बेगम ही उन दिनों अफगानिस्तान की शासक शासिका थी। अंत में एक अभियान के तहत maharaja ranjeet singh ने कश्मीर को आजाद करा लिया। उनके दीवान मोहकम चंद ने शेरगढ़ के किले को घेर कर वफा बेगम के पति शाह शुजा को रिहा कर वफा बेगम के पास लाहौर पहुंचा दिया। हालांकि बाद में बेगम वफा कोहिनूर देने से आनाकानी करने लगी, लेकिन अंत में अठारह सौ तेरह में maharaja ranjeet singh ने कोहिनूर उनसे हासिल कर ही लिया। जब तक यह कोहिनूर शाह शुजा के पास था उनके बुरे दिन ही चल रहे थे, लेकिन जब यह हीरा maharaja ranjeet singh के पास आया तो रणजीत सिंह के बुरे दिन शुरू हो गए। एक ओर तो उन्होंने अपनी जबरदस्त धाक जमाई तो दूसरी ओर उनके साम्राज्य का पतन भी शुरू हो गया।
अठारह सौ उनतालीस में maharaja ranjeet singh के मौत के बाद शाह शुजा से पहले kohinoor heera अफगानिस्तान के शहंशाह अहमद शाह दुरानी के पास था। यह kohinoor heera बहुत काल तक भारत के क्षत्रिय शासकों के पास रहा। पहले तुगलक वंश और फिर मुगलों के हाथ लगा। मुगलों से यह नादिर शाह के हाथ लगा और फिर शाह शुजा के पास होते हुए maharaja ranjeet singh के पास पहुंचा। kohinoor हीरे पर कई देश अपना हक बताते हैं। भारत कहता है कि कोहिनूर भारत की संपदा है जिसे ब्रिटिशों ने गलत तरीके से लूट लिया। वहीं ब्रिटिश सरकार कहती है कि कोहिनूर को रणजीत सिंह ने लाहौर शांति संधि के दौरान ब्रिटिशों को तोहफे में दे दिया। कोहिनूर पर कई बार सवाल उठे हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आजादी के बाद से ही भारत ने कोहिनूर को वापस लाने की कवायद शुरू कर दी थी। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के राजतिलक दौरान भी भारत द्वारा कोहिनूर की मांग की गई, परंतु हर बार ब्रिटिश सरकार कोहिनूर पर ब्रिटिश हक बताकर भारत की संधि दलील खारिज करता रहा। कोहिनूर पर हक के लिए भारत के साथ साथ पाकिस्तान भी सूची में रहा। उन्नीस सौ छिहत्तर में पाकिस्तान ने कोहिनूर पर अपना हक बताते हुए ब्रिटिश सरकार से कोहिनूर पाकिस्तान को लौटाने की बात कही। इसके जवाब में तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री जेम्स केलेगन ने तत्कालीन पाकिस्तानी प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो को खत लिखा। कोहिनूर को अठारह सौ उनचास में लाहौर शांति संधि के तहत maharaja ranjeet singh ने ब्रिटिश सरकार को दिया था और इसलिए ब्रिटिश महारानी कोहिनूर को पाकिस्तान को नहीं सौंप सकती। इसके बाद सन दो हज़ार में कई बार भारतीय सदन में कोहिनूर पर भारतीय दावा करते हुए ब्रिटिश सरकार पर आरोप लगाया कि कोहिनूर को ब्रिटिश सरकार ने अनैतिक रूप से प्राप्त किया है। तो ये कहानी है दुनिया के बेशकीमती हीरे कोहिनूर की, जिसे बेशकीमती तो माना जाता है, साथ में उसे शापित भी कहा जाता है। I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलें। अगली बार मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you.